Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको फोर फाइव ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी वन कट ambrala frock बनाना सिखाते हैं। इसमें हमने डेढ़ मीटर फैब्रिक फ्रॉक के लिए लिया है और 25 सेंटीमीटर सेम उसी में मैच कर करते हुए डोरी के लिए और पाइपिंग के लिए फैब्रिक लिया है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा थर्टी इंच का है। ये ऐसे करते हुए डबल पीस हमारे हैं। ये देख सकते हैं, इसमें से हमने कपड़ा कटिंग नहीं करना है। फुल कपड़ा ये हमारा जितना अर्ज़ होता है सेम इतने ही अर्ज़ का है। इसको हमें एक्स्ट्रा कपड़ा हमें कट नहीं करना है, इसमें ही छोड़ देना है। ऐसे करते हुए हम इसकी वी शेप कर लेते हैं। ये देखिए, हमने इस तरीके से इसको रख लिया है। ये जो हमारा फैब्रिक है, यहाँ से गोलाई आएगी तो ये कपड़ा इसी में ही बच जाएगा। इसमें से हम कुछ और सब चीज़ भी बना सकते हैं। ये देखिए, यहाँ से 4.5 इंच पर हमें निशान लगा लेना है शोल्डर का, और आर्म होल की लेंथ हमें 5 इंच रखनी है। बिल्कुल सीधा निशान लगा देना है। अब इसको हमें यहाँ से चकोर कर लेना है और इसमें हमें गोलाई कर देनी है। चेस्ट हमें सेवन इंच की रखनी है। लेंथ में ये हमें बिल्कुल सीधा सिक्स इंच रखना है और इसको निशान को नीचे के निशान से हमें यहाँ से मिला देना है। ये देखिए, यहाँ तक हमने मिला दिया है जहाँ तक हमें कटिंग करना है। बाकी का फैब्रिक हमने इसमें ऐसे ही छोड़ दिया है। ये हमारी फ्रॉक का निशान लग गया है। यहाँ पर हमें हल्की सी गोलाई कर देनी है। फ्रेंड्स, इसकी कमर पे से हमें कम नहीं करना है क्योंकि हम इसमें डोरी लगाएंगे तो उसमें थोड़ी सी चुन्नटें आकर फिटिंग बैठ जाएगी। ये गोलाई हमें कर देनी है। अब नेक का हम निशान लगाते हैं। टू इंच की चौड़ाई में हमें नेक का निशान लगाना है और लंबाई में ये हमें थ्री पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगाना है। इसमें हमें गोलाई कर देनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस साइड से हमारा ट्वेंटी फोर इंच बैठ गया है। अब हमें इसकी गोलाई कर देनी है और बीच की साइड से यहाँ से हमें ट्वेंटी सिक्स इंच रखना है। फ्रेंड्स, हम इसकी लेंथ बीच साइड से थोड़ी ज़्यादा रखते हैं क्योंकि साइड का हिस्सा हमारा कटिंग होकर ज़्यादा हो जाता है। ये जहाँ से हम निशान लगा रहे हैं, ये देखिए हमने निशान लगा दिया है। यहाँ से हमें ट्वेंटी फोर इंच रखना है और बीच से हमें ट्वेंटी सिक्स इंच रखना है। आर्म होल में हमें इसकी गोलाई कर देनी है और शोल्डर से माप अलेवन इंच पर यहाँ पर हमें निशान लगा देना है। हमें इसकी गोलाई के हिसाब से ये निशान लगाना होता है। इसमें हम डोरी पिरोएंगे।
अब हमें इस Frock को कटिंग कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आपकी गोलाई बिल्कुल बराबर आए तो फ्रेंड्स बीच साइड से आप कितनी भी लेंथ की Frock बना रहे हो, बीच साइड से आपको टू इंच एक्स्ट्रा रखनी है। इससे आपके घेर बिल्कुल बराबर आते हैं, कहीं से भी कम या ज़्यादा नहीं आते हैं। ये नेक भी हमने कटिंग कर लिया है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा कपड़ा इसी में ही बच गया है जुड़ा हुआ। इसमें से हम कुछ भी सामान बना सकते हैं। ये यहाँ पर ये Frock हमारी कट गई है इस जगह पर जहाँ पर हमने निशान लगाया हुआ है। चारों पीस मिलाकर पकड़ लेते हैं और इसमें हल्का सा कट लगा देते हैं ताकि हमें और निशानों का पता चल जाए। अब हम इसको खोल लेते हैं। ये देखिए हमारी Frock कुछ इस तरीके से कटिंग हो गई है और इसमें यहाँ से बीच से सीधा निशान इसमें हमें लगा देना है। दूसरी साइड से भी हमें ऐसे ही सेम ये निशान लगा देना है। ये देख सकते हैं बिल्कुल सीधा हमने इसमें निशान लगा दिया। ये देख सकते हैं हमारा निशान लग गया है। अब ये हमने 1.5 इंच की एक सीधी पट्टी काट ली है। ये हमारी रेब की नहीं है। इस पट्टी में हम जोड़ लगा लेते हैं। आपके पास कपड़ा है तो आप एक ही पट्टी काट सकती हैं। ये हमारी पाइपिंग है। पाइपिंग को हमें चौड़ाई में 1.5 इंच की लेना है आर्म होल और नेक में लगाने के लिए। ये देखिए ऐसे हमने निशान लगा दिए हैं पाइपिंग पर। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। ऐसे ही हमें सब पाइपिंग अपनी कटिंग कर कर तैयार कर लेनी है। पाइपिंग हमारी कटिंग हो चुकी है। ये फ्रेंड्स हमने डोरी ली बना ली है। इस तरह की हमने एक स्टेप काट ली है। इसको ऐसे करते हुए हमने इसके ऊपर सिलाई लगाकर डोरी तैयार कर ली है। आप चाहें तो रेडीमेड डोरी भी ले सकते हैं। ये हमने Frock के दोनों पीस मिलाकर रख लिए हैं। इसके शोल्डर पर हमें सिलाई लगा देनी है। दोनों साइड पर हमें डबल सिलाई लगानी है ताकि जब हम पाइपिंग लगाएं तो ये खुले नहीं। दोनों पीस पर हमने अपने सिलाई लगा ली है। अब हम इस पर एक सिलाई और डबल करते हुए लगा लेते हैं। ये हमारी पाइपिंग है। ये फ्रेंड्स हमने रेब की काटी हुई है। ये उल्टी साइड से हमें लगानी है और सीधी साइड को हमें ये पलटनी है। ये देखिए ये पाइपिंग हमें हल्की हल्की खींचते हुए लगा लेनी है। इसका अंदर का फैब्रिक हमें कट नहीं करना है। सब फैब्रिक हमें अंदर की साइड को मोड़ देना है। एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट कर लेते हैं और ऐसे करते हुए हमें इसको अंदर की साइड को मोड़ लेना है। सभी कपड़ा हमें इसी के अंदर ही छोड़ देना है, जिससे हमारी पाइपिंग थोड़ी टाइट हो जाती है और ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है।
ऊपर किनारे पर हमें पाइपिंग के सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। ये देखिए, पाइपिंग हमारी लग चुकी है। इस साइड में शोल्डर पर भी हम ऐसे ही पाइपिंग लगा दें हैं। ये नेक है हमारा, नेक पर हमें सेम ऐसे ही पाइपिंग को लगा लेना है, थोड़ी थोड़ी सी खींचते हुए। फ्रेंड्स, जब हम पाइपिंग लगा रहे होते हैं तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमारा कपड़ा अंदर की साइड से बिल्कुल बराबर आए। इससे हमारी पाइपिंग की शेप बहुत ज़्यादा प्यारी बैठती है। इसको भी हमें ऐसे ही करते हुए चारों तरफ इसके सिलाई लगा लेनी है। अंदर की साइड को मोड़ते हुए जो हमारी अंदर की सिलाई है वो कहीं से भी चमकनी नहीं चाहिए। इससे हमारे नेक में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आ जाती है जब सिलाई नहीं चमकती है अंदर की साइड की। ये देखिए, चारों तरफ हम ऐसे ही करते हुए इसके सिलाई लगाकर अपने नेक को तैयार कर लेते हैं। ये हमने नेक और आर्म होल तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको डबल कर लेना है और इसमें साइड की फिटिंग की सिलाई लगा देनी है। दोनों साइड से हमें थोड़ा थोड़ा सा फैब्रिक अंदर की साइड को लेते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। दूसरी साइड में भी हमें ऐसे ही फिटिंग की सिलाई लगा देनी है। ये यहाँ पर बीच सेंटर में हमने निशान लगाया हुआ है सीधी साइड पर। अब इसको बिल्कुल बराबर मिला लेते हैं और यहाँ पर भी हम एक निशान लगा देते हैं। यहाँ से हमें जो हम स्टेप इसके ऊपर लगाएंगे, ये देख सकते हैं, इसको ऐसे स्टेप को पहले एक साइड से मोड़ लेना है और इसको ऐसे करते हुए हमें इसके ऊपर रखना है यहाँ से, और इसके चारों तरफ ऐसे ही हमें सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, ऐसे मोड़ते हुए। फ्रेंड्स, हमें अपनी स्टेप या Frock खींचनी नहीं है। ये Frock हमारी रेब की हो जाती है। अगर हम खींचेंगे तो हमारी पट्टी सही नहीं बैठेगी और पट्टी को भी हमें नहीं खींचना है, Frock को भी नहीं खींचना है। ये देखिए, ऐसे करते हुए हमें चारों तरफ अपनी पट्टी लगाकर तैयार कर लेनी है। हमें ये पट्टी अपने निशान के ऊपर ही लगानी है। अब दूसरी साइड का हमारा हिस्सा आ गया है। यहाँ तक हमारे बिल्कुल इसके बराबर रखना है। ये देखिए, अब इस साइड से भी हमें ऐसे ही मोड़ते हुए चारों तरफ इसके सिलाई लगा लेनी है। अंदर की साइड को यहाँ से पक्का कर लेते हैं।
ये देख सकते हैं हमने ऐसे सिलाई लगाकर पट्टी को तैयार कर लेना है। चारों तरफ हमें ऐसे ही सिलाई लगा देनी है। ये हमने पट्टी लगाकर तैयार कर ली है। बीच साइड से ये हमारा खुला हुआ हिस्सा है, इसमें हमें डोरी लगा देनी है और पिन की मदद से या आप किसी भी चीज़ की मदद से डोरी को पिरो सकती हैं इसके अंदर। चारों तरफ हमें ऐसे ही डोरी पिरो देनी है इसके। ये देखिए, इस साइड से हमें इसको निकाल लेना है। ये देखिए, हमने बराबर चुन्नटें कर देनी है इसको। डोरी को बेबी को पहनाकर उसके हिसाब से हम इसमें फिटिंग कर लेते हैं। जितनी भी आपकी बेबी की फिटिंग हो आप डोरी खींचकर इतनी ही बांध दीजिए और इसकी चुन्नटें ऐसे करते हुए बराबर कर दीजिए। यहाँ से हमें ये एक गिरा लगा लेनी है। उसके बाद हम इसमें नोट बांध देते हैं। ये हमने लुप्पी के लिए कपड़ा ले लिया है। ये डेढ़ इंच का और तीन इंच का इस तरीके से है। डबल कर लिया है हमने इसको। ऐसे मिलाते हुए हम इसकी गोलाई कर लेते हैं। हमारी दोनों लुप्पियाँ कटिंग हो गई हैं। अब हमें डोरी को इसके बीच में रखना है और इस पर फिटिंग की सिलाई लगा देनी है। ये यहाँ से हमने इस पर सिलाई लगा दी है। दूसरी लुप्पी भी हम अपनी ऐसे ही लगा लेते हैं। दोनों लुप्पी हमने लगा ली है और इनको पलट लिया है। ये नीचे का घेर है हमारा। घेर को हमें ऐसे डबल करते हुए इसके ऊपर चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है। दो सिलाई हमें लगानी है, पहले एक घेर तैयार करने के लिए और उसके बाद एक किनारे पर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए, अंदर की साइड को ऐसे मोड़ते हुए हमें घेरे को तैयार कर लेना है। अब हमें इसके दूसरी सिलाई लगाकर किनारे पर Frock को तैयार कर लेना है। ये हमारी Frock कंप्लीट हो गई है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, Frock के घेरे कितने ज़्यादा आ गए हैं इसके। काफ़ी घेरे वाली ये Frock बन जाती है। ये नेक भी इसका दोनों साइड से बिल्कुल बराबर बनकर बहुत प्यारा लग रहा है। बीच में हमने डोरी लगा दी है और इसकी चुन्नटें सेट कर दी हैं।
पहनकर इसमें इस तरीके से प्लेट्स आ जाएंगी। आप देख सकते हैं हमारा घेरा भी बिल्कुल बराबर आ रहा है, कहीं से भी कम या ज़्यादा नहीं आ रहा है। फ्रेंड्स, अगर आप ये फ़्रॉक बना रहे हैं तो साइड की लंबाई से बीच की दो इंच लंबाई हमें एक्स्ट्रा रखनी है ताकि हमारा घेरा बिल्कुल बराबर आए। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।